इंग्लेंड में रविवार को मेल्बन क्रिकेट ग्राउंड में रुमान चक ती 20 विश्व कप 2022 के फाइनल में पाकिस्तान को हरा कर अपना दूसरा विश्व ती 20 खिताब जीता कोलकाता में दिल तूटने के 6 साल बाद बेन स्टोक्स को आखिरकार अपना ती 20 भुनाना पड़ा मैच के बाद कई क्रिकेट सितारों ने ट्विटर पर इंग्लेंड टीम को ट्वीट कर बधाई दी उन्होंने इंग्लेंड के लिए लगातार विश्व कप जीत में नाबाद अर्धशतक के साथ इतिहास में अपना नाम दर्च कराया स्टोक्स ने 49 गेंदो में नाबाद 52 रनों की पारी खेल कर इंग्लेंड को 5 विकेट से जीत दिलाए 138 रनों के कम लक्षे का पीछा करते हुए बोर्ड पर सिर्फ 84 रन पर 4 विकेट गवाकर इंग्लेंड वास्तव में परेशान था लेकिन स्टोक्स और मोहिन अली ने खेल को पाकिस्तान से दूर ले जाने के लिए 48 रनों की मैच विजेता साजहदारी की इससे पहले इंग्लेंड ने पूरे अनुशासन के साथ गैंदबाजी करते हुए पाकिस्तान को 137 रनों पर रोग दिया और अपने निर्धारित 20 ओवरों में 8 पाकिस्तानी विकेट लिए सैम कर्रन, आदिल राशिद और क्रिस जॉर्डन ने गेंग से चमक बिखेरी और पाकिस्तान के बल्ले बाजो पर दबाव बनाए रखा कुर्रन ने अपने कोटे के चार ओवर में सिर्फ 12 रन देकर सरवाधिक तीन विकेट चटकाए इसी तरह राशिद ने 22 रन देकर एक और जॉर्डन ने 27 रन देकर दो विकेट लिए पाकिस्तान के लिए शान मसूद में बल्ले से सबसे ज़्यादा 38 रन बनाए थे